वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते जीदी वार्दा कीर्तन अरंब करवा दिता कलंगी वालया तेरिया तू ही जानदाई पिछे जांग जोरां ते हो रहा है ते मेरे पात्षा परमातमा दी कीर्ती सोन रहे हन सवेर होई देख्या पाणी कोज कटिया पर अजे वी पार लंगना ओखाई दोश्मन गिदड़ चांगा मारदा सरसा नदीते आन पहुंचा इथे ओ जांग होई जसदा कोई हिसावकताव नहीं लाया जा सकदा ए प्यानक तो वी प्यानक सी वेरी समझदा सी के होण गुरू साड़े हत्थों बचके नहीं जा सकदा गुरू देयान सिंगा ने वेरी नू अपनी हैक दे जोर रोकी रखेया सत गुरू जी वाल किसे नू फटकन ना दिता जेड़ा वी इदर नू आया उसनू बुरी तरा चीर सुटेया पात्षा जी ने सरसा पार करन्दा होक्म दिता मेरे कलंगी तर जी ने सरसा नदी वल महारा मोडिया ते पाणी दे वहा वेच रुडे जान्दे अपने सिंगा नू देख के जोश वेच सरसा नू केहा तुँ ऐस वेड़े अपना पाणी वदा के वड़ी मार कीती है एक एके गुरू जी ने अपना कोडा पाणी वच उतार दिता सरसा दे विचकारों रोक के पिछे वेरी उपर कई तीर छड़े ते कई नामी जर्नेल सदाले टेरी कर दते बड़े साहिव जदे पात्षा जी नाल ही सरसा पार कर गए सारा विहीर बुरी तरा खेंड गया बोते सेंग शिहीद गां पा गये कईयानू पाणी दा तेज वेग रोड के ले गया कोई पार हो गया, कोई रोड गया, कोई शिहीदी प्राप्त कर गया पात्षा जी वलो कई सालां दी मेन तना लिखे अनेका ग्रांथां समेत सबतो बड़े अकार दा ग्रांथ विद्या सर्वी सरसा दी पेट चड़ गया अईने शोर वेच एक दूसरे नू अवाज मारी सुनाई ना दिती कई सेख वीबिगा ते व्यर्द शिहिदिगा पा गये, कई वच्चे वी मारे गये सत्गुरु जी दा परवार पूरी तरह विछड गया वीरा नलों वीर ऐसे विछडे के फिर दवारा ना मेल सके बड़े साहिव जादे कलंगी तर जी नाल सरसा पार कर रूपडवल चले गये छोटे साहिव जादे ते दादी मा गुजर कौर जी सरसा नू पार ना कर सके उनना दे नाल एक सेवक ते दासी सी जो विछड के किदरे हूर पासे नू चले गये अते माता जी ते साहिब जादे सरसा किनारे किसे ओजड राहा वल होतु रे माता सुंदर कौर जी माता साहिब कौर जी पाई मनी सेंग जी दे जथे दे सिंगा समेत सरसा तो पार रोपड वल चले गए सरसादे के नारे बहुत कैर वर्तिया सवकोज हसदा वसदा उजड गया पंथ वसे मैं उजडां वले कलंगी तरजीदे बोलना वाली कहाणी सच हो गई 21 दसंबर दी चड़दी सवेर गुरू परवार नू विशोडन वाली मंद पागी हो निबडी परवार नालों बिछड के माता सुंदर कौरजी माता साहिब कौरजी पागोते बीबो दोमे टेलना पाई मनी सेंग पाई जवाहर सेंग ते पाई तन्ना सेंग ए दोनों दिल्ली दे रहन वाले रोपड पोंच गए एथे पाई जवार सेंग रोडा दे रष्टेदार सी जो खास इतवारी शरदालू सेंग सन मतामा सेंग ते दासियां इनना दे करे जा पोंचे इनना ने पोज के सिवा कीती पाई मनी सेंग जी समेत सारे सिंगा ने सारी रात जाग के पै ते रब वर्गी सासदा वे छोड़ा तौर सीने नू तू पाई जान्दा। की भीती होवेगी इनना सोच्यां वेच सारी रात पासे लेंदयां वतीत हो गई। माजरे दे रास्ते रोपड जा पहुंचे। मुरे रोपड ये पठान गुरुजी दे वेरी बन बेई मानी दी हाद टप गई। कदे ए पठान गुरुजी कोल अनदपुर साहिब नोकरी कर दे सी। गुरु करतों इनाम ते तनखाहा लेंड वाले पठान गुरु कर दे दोखी बन गई। रोपड दे पठाना नाल चंगी चाडप हुई। इना बेई माना दे सिंगाने बुरी तरा मूपने। बोते पठान मारे गई। बाकी पिछे नू पज अपनी जान बचा गई। पात्षाजी पेंड कोटले पहुंच गई। इत्थों दे नहेंगखाँ पठान ने बहुत सतकार दिता। अपनी हवेली दे बुहे बहुत प्यार शर्दा नाल खोल दिते। नहेंगखाँ पठान गुरु कर दा बहुत शर्दा लू सी। इन्ना दे बड़ेवडे रेवी गुरु करते शर्दा रख दे सी। शे में पात्षा गुरू हार्गोविंद जी अते सत में पात्षा गुरू हार्राई जी ने इनना दे बड़े पॉर्ख्यां दे ग्रै चार्ण पा निहाल कीता सी। नेहांग खाने अनादपुर साहिव शडण दा सारा हाल पुछया। अपने लड़के आलम खान दी मंगनी दा सद्धा पत्तर देन अपनी बेगम ते लड़की मुम्ताज नू नाल लेके एकरात अनादपुर साहिव नेहांग खान पठान रै आया सी। उथे दे रुहानियत नजारयानू ओपली पात जान दा सी। सारी कहानी गुरू पात्षाजी पासों सोन के एस दा हेर दा बहुत दुखी होया। परवार दे बशोडे दा सोनतां एस दा मन चूठियां कसमा खान वालेयां मुगलां ते पहाड यानू लानतां पौन लगा। एस ने गुरू पात दियां तंदां टुटन आ दितना अग्ये नालों वी वाद के तनू मनों सेवा कीती। तान है ए परवार जो मसीबत दे समेवी गुरू पात्षाजी नाल प्रीत पाके सेवा दे खजाने लोट रहा सी। गुरू पात्षाजी पलंगते वैठे हजे एस हवेली वेच ही सन के साहिब जादा जीत सेंग जी गंबीर जाखमी हालत वेच पाईव चितर सेंग जी नू लिया हाजर होया जो पेंड मलक पर रंगणा विखे दोश्मन दी चडप वेच सक्त जाखमी हो गया सी। गुरू पात्षाजी ने पाईव चितर सेंग जी वाल देख जिते आप बैठ थे सी औस पलंग ते लटा जिता। एस दे डूंगे जखमा ते पट्टगा वनवाईया। दस में पात्षाजी ने बैरीदा कोई प्रोसा ना जान एथो जाना चंगा समझया। एस नेहां गखां पठान दी प्रीत देख पात्षाजी ने परसन हो इनना नू कटार अते शि तों वदाइंगी लई। नहंग खांदा लड़का पात्षाजी नू रास्ता दस्सन लई पेंड लखमी पोर तक नाल गया। कलंगीतर जी पेंड ब्रह्मन माजरा पहुंचे। थोड़ी देर एथे रोकके पेंड बूर माजरे नू चले गये। बूर माजरे एक खूतों स सत्गुरु जी ने जाल शकया। मूहा थतो ता आले द्वाले तो बेरीदी पैनक लई। सिंगा ने वी जाल शकया। मूहा थतो उस चेत होए किसे प्रेमी ने गुरु जी नू आननमसकार कीती ते दस्या के पात्षाजी जेडी फोज पहाडी राजया ने औरंग जेव पा दोस्तो अज दी वीडियो वेच इतिहास दे बस अने पन नही। अगली वीडियो दे वेच अपा इस्तो अगेदा इतिहास जानागे। दोस्तो अगर तुसी अपने इस चैनल नू सब्सक्राइब नहीं करया ता हुने ही सब्सक्राइब करके अगेबनी कांटी दबा देगो तांके जदो अगली वीडियो अपलोड होए ता उस दा नोटिफकेशन तो हड़े तक अपने आप पहुंच जावे। दोस्तो आज ल